बहुत सारी दुआओं के साथ कि हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें। मैं सिराज बात कर रही हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मैं सिर्फ आपको इतना बताना चाहती हूँ कि काफ़ी सारे लोगों के मुझे मैसेजेस आते हैं जो कि मुझे काफ़ी शुरू से ही देख रहे हैं। तो कल परसों भी किसी ने मेरी बहुत पुरानी वीडियो देखी होगी एक्सरसाइज की, तो उन्होंने कहा कि भाई आप क्यों आजकल एक्सरसाइज की वीडियो नहीं बना रही हैं, हेल्थ टिप्स की वीडियो नहीं बना रही हैं, क्योंकि मैंने जो चैनल शुरू किया था वो बेसिकली किया था हेल्थ टिप्स से और एक्सरसाइज से और इन चीज़ों से। तो इंशाल्लाह मैंने सोचा कि हफ्ते में एक दफ़ा एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगी इंशाल्लाह। तो मैंने सोचा है कि अभी अक्टूबर का महीना जब आएगा तो उससे शुरू करूंगी, ताकि जो है वो कंसिस्टेंटली कंसिस्टेंटली मैं जो है वो हफ्ते में एटलीस्ट एक वीडियो बनाऊं जिसमें पूरी हमारे सीनियर्स के लिए भी हो, फुल वीडियो, फुल कि आप घर में बैठ के अगर बाहर नहीं जा सकती हैं या इंशाल्लाह फिर मैं शुरू करूँगी तो मुझे मेरे साथ रहेगा, तो मैं आपको बताऊँगी जब मैं डालूँगी। तो इंशाल्लाह प्रॉमिस करती हूँ कि मैं हफ्ते में एक वीडियो ज़रूर बनाऊँगी, ठीक है। तो आज की वीडियो जो है वो स्पेशली उन हमारे मेरे देखने वालों के लिए है जिनके बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं कि क्या हमने सोचा है Canada आने का या हमने अप्लाई भी कर लिया है, और कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने कहा है कि हमारा वीज़ा भी आ गया है और हम बस एक दो महीने में जो हमारे तैयारी है आ रहे हैं, या कुछ ऐसे लोग हैं जो कह रहे हैं कि हमने अप्लाई कर लिया है और होपफुली वीज़ा आ जाएगा। तो ये मैं सिर्फ विज़िट सिर्फ विज़िट वीज़ा की बात नहीं कर रही, मैं ओवरऑल वीज़ा की बात कर रही हूँ, ठीक है ना, क्योंकि सिर्फ विज़िट वीज़ा वालों का भी मैसेज आ रहे हैं। तो साथ में क्या तो क्या 2024 या 2025 जो है वो इज़ इट ओके कि मूव टू Canada, क्या फ्यूचर के लिए Canada सही है, Canada आना चाहिए, या फिर वो जो विज़िट वीज़ा के लिए पूछ रहे हैं कि भाई हम विज़िट विज़िट वीज़ा पे आएंगे तो हमारा फ्यूचर में ये इरादा है कि हम यहाँ पर आके जॉब लेंगे और जॉब ढूंढेंगे और फिर यहाँ पर सेटल हो जाएंगे, तो ये क्या हमें ये डिसीजन लेना चाहिए, हम आएँ या नहीं आएँ। काफ़ी लोग कह रहे हैं कि काफ़ी जो लोग Canada आ गए हैं वो वापस जा रहे हैं Canada से, तो क्या ये सच है? देखिए, टू बी ऑनेस्ट, मैं ईमानदारी से मैं आ, मेरे सबसे पहले तो मैं उनकी बात करूं जो मैं Canada में जिनको मैं जानती हूँ, क्योंकि मैं कम्युनिटी कम्युनिटी में हमारी जो इंडिया और पाकिस्तानी कम्युनिटी है इसमें बहुत मैं एक्टिव हूँ, मुझे मैं काफ़ी लोगों को जानती हूँ, काफ़ी लोग मुझे जानते हैं। तो ऑनेस्टली मैंने किसी से भी नहीं सुना कि कोई गया हो या कोई बोल रहा हो या कोई प्लान कर रहा हो कि हम वापस जाएंगे। मैंने किसी से भी नहीं सुना। स्पेशली जो मेरी इतनी बड़ी कम्युनिटी में कम्युनिटी है हमारी एडमिंटन में, माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत बड़ी कम्युनिटी है इंडिया और पाकिस्तान की और फिर बांग्लादेश के, क्योंकि बंगालीज भी मेरी बहुत अच्छी बातचीत बातचीत है, बहुत अच्छी दुआ सलाम है इनके। मैंने नहीं सुना कि कोई गया हो या कोई प्लान करा हो। अभी मैं आपको मिसाल दूं उसकी कि भाई हालात ख़राब हैं, तो उसकी मैं मैं कोशिश करती हूँ कि सब चीज़ें कवर करूँ, ठीक है ना। तो अभी हमारा इस संडे को सबने कहा कि एक शाफी ग्रिल है यहाँ पर, हमारा पाकिस्तानी रेस्टोरेंट है, उसमें जो है ब्रंच है वो ट्वेल्व डॉलर का। तो देखा जाए तो ब्रंच ट्वेल्व डॉलर का बहुत अच्छा बोला जाए। तो फ्रेंड्स ने मैसेज किया कि लेट्स गो, के सब मिल के चलते हैं, हल्ला गुल्ला करेंगे तो खाएंगे भी और थोड़ी थोड़ी देर एक दो घंटे के लिए टाइम स्पेंड करेंगे तो साथ में फ्रेंड्स के साथ। तो सब जा रहे हैं, इंशाल्लाह संडे को मिलेंगे। तो आपको यकीन आए, उन्होंने मैसेज किया और पचास साठ लोग, सत्तर लोगों ने कहा कि भाई हम आ रहे हैं। तो देखिए, जब खुदा न खास्ता कोई कहता है कि Canada के हालात बहुत ख़राब हैं, Canada बहुत बुरा जा रहा है, लोगों के पास जॉब्स नहीं है। जब आपके पास जॉब्स नहीं होती है ना, तो आप रेस्टोरेंट में जाने का, खाने के लिए सोच नहीं सकते हैं। आप ये नहीं सोच सकते हैं कि हम जाएं रेस्टोरेंट में, जब आपके बेसिक चीज़ें लेने के लिए आपके पास पैसा नहीं है। अगर आपके पास जॉब नहीं है, आपके पास पैसे नहीं है, तो आप अपनी बेसिक चीज़ें नहीं ले सकते। आटा है, जो आपका आपका किचन का अनाज है, राशन पानी है, आपकी बेसिक जो चीज़ें हैं, आपके बच्चों की स्कूल की चीज़ें, आपके बच्चों की सॉरी जो चीज़ें हैं, कपड़ा है, उनके लिए खाना पीना है, जो हमारी बहुत सारी बेसिक चीज़ें जो आ जाती हैं जिसके बगैर हम रह नहीं सकते। एक तो लग्जरी चीज़ें होती हैं और एक बेसिक चीज़ें होती हैं। लेकिन अगर बेसिक चीज़ों के लिए आपके पास पैसे नहीं हैं तो आप होटलिंग तो नहीं कर सकते ना। लेकिन मैं तो देखती हूँ जो भी नई होटल खुलती है, जो भी नया रेस्टोरेंट खुलता है, उसमें जगह नहीं होती। अभी यहाँ पर खुला है शेरवुड पार्क की तरफ वो जो नया पाकिस्तानी रेस्टोरेंट खुला है, तो उसने मैंने सुना कि उसमें लोग बुकिंग कराते हैं, क्योंकि अगर आप जाते हैं तो आपको लाइन में खड़ा होना पड़ता है, आपको जगह नहीं मिलती है। यहाँ पर मैं आपकी छोटी सी वीडियो दिखाती हूँ जो उन्होंने टिकटॉक पे डाली हुई है, best Pakistani restaurant Sherwood Park में, लाहौर इन टाउन। तो उसमें लोग बोलते हैं जगह नहीं है, मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए, वाकई नो डाउट मैंने सुना है, तारीफ़ सुनी है कि बहुत अच्छा खाना है। हम लोगों ने अभी विज़िट नहीं किया है क्योंकि टू बी ऑनेस्ट हम होटलिंग बहुत कम करते हैं, क्योंकि हम घर में इतना अच्छा खाना आ, मेरे बेटी और बच्चे पका लेते हैं, इतना अच्छा खाना बना लेते हैं, पर हमारी कोशिश होती है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा मीट कम खाएं, वेजिटेबल ज़्यादा खाएं, कच्ची वेजिटेबल ज़्यादा खाएं, तो हम बहुत कम होटलिंग करते हैं। कोई बाहर से अगर मेहमान आ जाता है या जैसे अमेरिका से अमेरि अमेरिका से हमारी फैमिली के आए थे तो हम नाश्ता करने गए थे, तो हम बहुत कम जाते हैं, लेकिन जब भी जाते हैं यकीन करें होटलें भरी होती। इसी तरीके से हमारे यहाँ पर एडमिंटन में चटनी रेस्टोरेंट है, कढ़ाई पॉइंट रेस्टोरेंट है, इसमें जगह खाली नहीं होती बैठने की, लोग लाइनों में खड़े होते हैं। तो किस तरह लोग कह सकते हैं कि लोगों के पास जॉब नहीं है, लोगों के पास खाने के लिए नहीं है, हालात बहुत ख़राब हैं। न तो मैंने किसी को देखा है बैक में जाने के लिए वापस, और न तो किसी से मैंने सुना है जा रहे हैं। ये मैंने सुना है कि लोग जाते हैं, जा रहे हैं, लेकिन जहाँ पर सौ में से अगर एक फैमिली वापस जाती है तो हज़ारों लोग आ रहे हैं इमिग्रेट होके, हज़ारों लोग चाहते हैं। क्या तो वजह है क्यों Canada को लोग चूज़ कर रहे हैं? कुछ तो वजह है ना कि Canada लोग आ, आ, सोच रहे हैं कि हम आएँ, ठीक है ना। हाँ, बाकी ये बात है कि हालात सही नहीं है कि भाई इन्फ्लेशन बहुत है, जब मतलब कोविड के बाद हर जगह इन्फ्लेशन हो गई है, कोई ऐसी जगह, कोई ऐसा मुल्क नहीं है। सारी वीडियो बनाते बनाते कुछ ज़रूरी काम याद आ गया, तो वो बाहर निकले मैं और मेरे हस्बैंड पंद्रह बीस मिनट के लिए, तो मैंने कहा थोड़ी एक दो मिनट की मैं यहाँ पर बना लूँ। तो जो कोविड के बाद जो है वो Canada बहुत ही अच्छा जा रहा है माशाल्लाह, बैक टू नॉर्मल जा रहा है, लोगों को लोगों को जॉब्स भी मिल रही हैं सब। हाँ, ये है कि ज़ाहिर बात है वो प्रॉब्लम है कि बहुत सारे रिफ्यूजी आ गए हैं और बहुत सारे विजिटर्स आ गए हैं, तो उनकी वजह से यहाँ के लोगों को जॉब्स मिलना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, तो वो शोर मचा रहे हैं, समझे ना। और बाकी जो मैं आपको एक बात बता दूं कि यहाँ से बहुत सारे हमारे यंगस्टर जो हैं जिनको पासपोर्ट मिल गया है, पासपोर्ट होल्डर हैं कैनेडियन, क्योंकि उनको उनके पास पासपोर्ट है यहाँ की, तो उनको बाकी मुल्कों में स्पेशली दुबई और सऊदी अरब में बहुत अच्छी जॉब मिलती है, बहुत अच्छी ऑफ़र मिलती है। तो बहुत सारे लोग नहीं भी जाते हैं, लेकिन बहुत सारे बच्चे वहाँ भी मूव हुए हैं कुछ अरसे के लिए, तीन साल के लिए, जो उनका उनकी जो जॉब का जो कमिटमेंट है, तीन साल का एग्रीमेंट है, तीन साल का या दो साल का या चार साल का, डिपेंड करता है। तो वहाँ मूव हुए हैं, क्यों कि उनको बहुत अच्छी जो, अगर यहाँ पर वो पाँच हज़ार डॉलर कमा रहे थे तो वहाँ पर सात आठ हज़ार डॉलर की उनको ऑफ़र मिली है, दस हज़ार डॉलर की ऑफ़र मिली है, और घर भी फ्री, में वो हेल्थ भी फ्री, बच्चों की स्कूल भी फ्री, उन बच्चों को जो यहाँ के पासपोर्ट होल्डर हैं, तो वो मूव हो रहे हैं नो डाउट। मैं इसके लिए भी वीडियो अलग से बनाऊंगी, ठीक है ना। मैं ये चाह रही हूँ कि देखो प्रोज एंड कॉन्स हर जगह के हैं, अच्छी बातें और बुरी बातें हर जगह की हैं, लेकिन जहाँ तक मेरा एक्सपीरियंस है, जहाँ तक मैं अपने व्यूअर्स को जो मैं बताना चाहती हूँ कि Canada अगर आप प्रॉपर तरीके से आए ना, अगर आप प्रॉपर तरीके से आए, जो उनके पाथवेज हैं, जो उनको इमिग्रेशन जो इनके सिस्टम्स हैं, उसके ज़रिए आए ना, तो Canada is very good country to come. Canada is very good country to live for your kids, for you, for your future, for your old age. बहुत अच्छी कंट्री है। देखिए हमारा ये 20 साल का एक्सपीरियंस है। टू बी ऑनेस्ट मैं मुझे क्या है कि भाई मेरी ये कोशिश होती है कि मैं मेरे सुनने वालों को, मेरे देखने वालों को वो बताऊं जो मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है या जो हमारे सराउंडिंग में है, जो हमारे रिश्ता नज़दीक है। हमारी फैमिली के भी तो बहुत सारे लोग हैं ना, मेरे भाई के बच्चे हैं, मेरे ससुराल में से कितने हमारे खुद के बच्चे हैं, मेरे देवर की बेटी यहाँ पर है, मेरे भाई के माशाल्लाह तीन चार बेटे हैं यहाँ पर, और उसके अलावा बहुत सारे हमारे नज़दीकी कज़न के रिश्तेदारों के, मेरे ससुराल में बहुत सारे रिश्तेदारों के बच्चे हैं, हमारे पड़ोस वाले हैं, माशाल्लाह जो आए हैं सब खुश हैं, सबके पास अच्छी जॉब है। तो नो डाउट सुना है कि इन्फ्लेशन है और उस लेवल में है कि जो बेचारे आए हैं, जो जैसे विज़िट वीज़ा पे आए हैं या वर्क परमिट पे आए हैं, उन लोगों को प्रॉब्लम सामने आ रहे हैं। तो अगर आप कहते हैं कि क्या हम Canada आएँ, तो मेरा मशवरा ये है कि अगर आप विज़िट वीज़ा पे आ रहे हैं और आप फ़िलहाल 2024 2025 की बात कर रही हूँ, फ्यूचर में तो हालात चेंज हो जाएंगे मुझे पता है, क्योंकि ये 2016 या पता नहीं 14 में भी हुआ था, फिर चेंज हो गए हालात, फिर 19 18 19 भी हुआ था, फिर हालात चेंज हो गए। ये सेम ट्रूडो था जो गवर्नमेंट में नहीं था, तो वो अपने अपोजिशन के लिए यही चीज़ें बोल रहा था कि यहाँ पर बहुत सारे बाहर के लोग आ गए हैं, ये हो रहा है वो हो रहा है, क्योंकि जो लोग अपोजिशन में होते हैं तो वो तो कंप्लेन करते हैं गवर्नमेंट की, ठीक है ना। तो हालात तो फ्यूचर में इंशाल्लाह हो जाएंगे, लेकिन फॉर now अभी के लिए विजिट वीज़ा वाले वाले जो अभी ये सोच के आ रहे हैं कि यहाँ पर हमें जॉब मिलेगी या हमें काम मिल जाएगा या हमें वर्क परमिट मिल जाएगी या हमें लम्या मिल जाएगा, उनके लिए इट्स वेरी हार्ड, उनके लिए थोड़ा मुश्किल है। तो प्लीज़ आप उसके लिए मैं बोलूँगी कि आप आएँ, मना नहीं है कि नहीं आए, आप आएँ भले आएँ, अगर आपके पास अल्लाह ने आपको इतना दिया है आएँ, घूमें, सर्च करें कि भाई कहाँ पर कौन सी जगह अच्छी है। अगर आपको ये, अगर आपको अल्लाह ने मतलब ब्लेसिंग दी है कि आपको, ये भी एक ब्लेसिंग है। सब लोगों के पास इतना पैसा नहीं होता है कि वो बेचारे अप्लाई भी कर सकें और फिर अप्लाई करें तो इतना अफोर्ड नहीं कर सकते कि वो इतने पैसे खर्च करके टिकट बाय करें, इतने पैसे खर्च करके फिर कहीं पर रहें, होटल में रहें या एयरबीएनबी करें, हर चीज़ महंगी हो गई है। तो ये नेमतें सबके पास नहीं होती हैं, लेकिन अगर आपके पास ये नेमत है तो ज़रूर आएँ, देखें, एक्सप्लोर करें Canada कैसा है फ्यूचर के लिए और फिर घूम के फिर चले जाएं। और अगर आपको ऐसा मौका मिलता है, अगर आप लकी हैं कि अगर आपको जॉब मिल जाती है, वैसे मिलेगी नहीं आजकल के हालात के हिसाब से, जिस तरीके से गवर्नमेंट बहुत सख्त हो गई है, क्योंकि उनके पास बहुत ज़्यादा लोग आ गए हैं, वो जो कि विज़िट वीज़ा पे आए थे रुक गए और वो जो असाइलम जो उन्होंने फाइल किया है, तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं। इसलिए बाकी लोग शिकायत करें जो यहाँ के पीआर है, जो यहाँ के सिटीज़न हैं, तो आप प्लीज़ आएँ, सोच समझ के आएँ और अगर थोड़ा बहुत पैसा लेके आएँ कि अगर आप छः महीने रहते हैं, चार महीने रहते हैं, तीन महीने रहते हैं, तो महंगाई बहुत हो गई है, तो आप आराम से सर्वाइव कर सकें, घूमें फिरें, देखें, एक्सप्लोर करें और फिर चले जाएं, ठीक है ना। बाकी वो जो प्रॉपर तरीके से जिनको आना है, जो यहाँ पर जो पाथवेज हैं उनके बने हुए, बहुत सारे तरीके हैं आने के, उस पर तो मैं तो हंड्रेड परसेंट आपको बोलूँगी, हंड्रेड परसेंट मैं आपको मशवरा दूंगी कि उस बेस पे तो आप ज़रूर आएँ। उनके लिए तो हमेशा Canada के दरवाजे खुले हुए हैं, क्योंकि उनको वो तो आएंगे तो उनको जो जॉब मिल जाएगी। और दूसरी ये कि जो बिजनेस वीज़ा वालों को जो गवर्नमेंट बहुत इनकरेज करेगी आए, उनको मैं कहूँगी कि अगर आपके पास पैसा है तो आप प्लीज़ ज़रूर आएँ। Canada is very very good to live. Canada is land of opportunity उन लोगों के लिए जो कि लीगल तरीके से आते हैं, जो कि प्रॉपर तरीके से आते हैं। तो बस मेरी आज यही, मेरी आज की जो वीडियो है वो आपको ये बताना है, इनकरेज करना है कि भाई आप परेशान मत हो। एक दरवाज़ा मैंने पहले भी कहा था ना, बंद होता है तो दूसरे दरवाजे खुलते हैं। बस ये कि इलीगल तरीके से मत आए, क्योंकि आजकल ये इस पे विजिट वीज़ा पे आके और रह जाना भी तो इलीगल है ना, लीगल नहीं है, ठीक है ना। तो ऐसे तरीके मत ढूंढे, जो प्रॉपर तरीका है, जो प्रॉपर उनके पाथवेज हैं, जो उनके इमिग्रेशन के जो रास्ते हैं, उस पर आप ज़रूर आएँ। मैं आपको सौ दफ़ा कहूँगी कि आप ज़रूर आएँ, क्योंकि Canada है आपके बच्चों के लिए, फ्यूचर के लिए एक बहुत ही अच्छी जगह है, सेफ जगह है, अच्छी एजुकेशन है, अच्छा हेल्थ केयर है और यहाँ का पानी, हवा पानी अच्छा है। तो फिर बाकी क्या चाहिए आपको?
आपके ओल्ड एज के लिए अच्छा है, तो मैं ज़रूर इनकरेज करूँगी कि आप ज़रूर आएँ, ठीक है ना। और बाकी ये इसका जवाब कि लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, तो अगर अगेन दो या सौ में से एक या दो जा रहे हैं तो उतने हज़ार वापस आ रहे हैं इमिग्रेट होके, तो उससे आप अंदाज़ा करें, ठीक है ना। तो जाने वाले तो मैंने देखा अमेरिका से एक हमारी फैमिली है जो बहुत नज़दीकी नहीं है, दूर के हैं, वो लास्ट ईयर अमेरिका से वो लड़का उसकी वाइफ शादी किया, दो तीन बच्चे और दस साल यहाँ पर था, अमेरिका से वापस पाकिस्तान कराची में चला गया, गार्डन के एरिया में रहता रहते हैं। बोले मुझे नहीं समझ में आया, स्पेशली मेरे बच्चों के लिए। तो देखिए हर जगह से लोग, हर जगह पे लोग जाते हैं। और जैसे मैंने बताया कि ऑस्ट्रेलिया में मेरी कज़न की बेटी है, वो वापस चली गई। तो हर जगह लोग आते हैं, जिनको नहीं समझ में आता है वापस चले जाते हैं। तो ऐसा नहीं है कि ये टाइम है कि Canada को गुड बाय कहने, गुड गुड बाय कहने का, Canada को खुदा हाफिज़ कहने का, नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, बिल्कुल भी ऐसी बात नहीं है। और फिर आपका ये सवाल कि Canada क्या हम आए future में, तो अगेन आपको इंशाल्लाह ये जवाब मिल गया होगा। मैंने कोशिश की है कि एक्सप्लेन करने की कि अगर आप प्रॉपर तरीके से आते हैं तो आप ज़रूर आएँ, ज़रूर मैं कहूँगी कि आप बहुत अच्छा डिसीजन होगा। <clears throat> एक्सक्यूज़ मी, आप सोचेंगे कि हमारा लाइफ का ये अच्छा डिसीजन था जो हमने लिया Canada आने के लिए, लेकिन प्रॉपर तरीके से। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी और इंशाल्लाह मैं अक्टूबर से ये एक्सरसाइज की वीडियो भी हफ्ते में एक दफ़ा इंशाल्लाह ज़रूर अपलोड करूँगी, तो ज़रूर वॉच कीजिएगा प्लीज़। तो बहुत सारी दुआओं के साथ कि हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें। और अगर आपका Canada आने का प्लान है, ख्वाब है, तो इंशाल्लाह अल्लाह करे आपका ज़रूर पूरा हो। तो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।